नमस्कार दोस्तों, मैं प्रमोद कुमार सैनी, अपने यूट्यूब चैनल मैथ सलारंपर आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों, ये संख्या पद्दती की 9 वी क्लास है, 9 वी वीडियो है इससे पहले मैं 8 वीडियो अप्लोड कर चुका है अगर उनको आप देख लोगे, तो आपका जीरो से हीरो तका सफर संक्या पद्दती में पूरा हो जाएगा Means, कहने का ये है दोस्तों, उन 8 वीडियो में मैंने संक्या पद्दती के हर वो सवाल को रखा है हर उस सवाल को डिसकस किया है, जो एक्जाम में आता है बहतरीन ट्रिक के साथ, बहतरीन कंटेंट के साथ वो वीडियो मैंने बनाई है और आप अगर उन वीडियो को देख लोगे, तो स्वैम ये बात कहोगे कि हाँ, ठीक है, संक्या पद्दती में कोई कॉनसेप्ट ऐसा नहीं बचा कोई क्यूशन ऐसा नहीं बचा जोग हमसे नहीं हो पा रहा ठीक है, तो बस आपको करना ये है कि उन सभी वीडियो को प्लेलिस्ट में जा कर देखना है उन पर करम लिखा है दोस्तों, 1, 2, 3, 4, 5, 8 तक करके सब पर मैंने नमबर का डाला है वो जिस नमबर पे है, जो उन से सीरियल में आ रही है ठीक है दोस्तों, आज वो क्यूशन मैंने यह लिखे है, यह लास्ट वीडियो है, संक्या पद्देदी की और मैं अपनी नॉलिज़ के हिसाब से जितनी भी भुकों से मैंने च्छाटा इसी क्यूशन को वो सब मैंने कराए दोस्तों, तो आज कुछ और क्यूशन बचे थे, जिनको मैंने अभी उन वीडियो में डिसकस आपके साथ नहीं किया था तो जो भी है, ये भी इंपोर्टेंट, ये भी एक्जामस में आते हैं, और कैसे इनको करना है, दोस्तों, वो आज मैं आपको समझाने वाला हूँ तो चली देखते हैं, इस लास्ट वीडियो को, इसके बाद अगला चैप्टर करेंगे, और बेहतरिन ट्रिक के साथ करेंगे तो देखें, जो आज के जिस क्यूशन है, इस वीडियो में, जितना भी संख्या पती थे साथ क्यूशन बचेंगे, वो मैं आज डिसकस आपके साथ करूँगा, उसके बाद लगभग लगबेगी चिप्टर फिनिस हो जाएगा, चली देखते हैं, इसने कहा, यदि स्टार क अर्थ है कि पहली संख्या में दूसरी संख्या का 6 गुना जोड़ना है, तो 1 स्टार 2 ब्रेकिट बंद स्टार 3 का मान क्या है, कहने का मतलब दोस्तों, इस सब पहली संख्या में इस दूसरी संख्या का 6 गुना जोड़ना है, तो दूसरी संख्या कौन है भई, दूसरी गुना होता दोस्तों 12 और इस 12 को आपको एक में जोड़ना है तो यह बन जाएगी 13 और सवाल बन जाएगा कुछ यूँ ठीक दोस्तों इस बात को समझे आप अब क्या होता है अगल लाइन देखिए अब यह दूसरी संख्या यह हो गई दूसरी संख्या यह हो गई फिर से द आंसना रा जाएगा 31 पे हमें टिक करना है तो इस टाइप के क्यूशन भी अगर हमें नजराए तो ऐसे करने हैं इसमें देखें मित्र यह कहते हैं कि A स्टार B का अर्थ है 2 A माइनस के 3 B प्लस के A B तो इस सब का मान हमें बताना है समझने का प्रियास करेंगे ठीक है दोस्तों यह हमारे लिए A है यह B है प्लस फिर से यह A है और यह B है चलो देखो दोस्तों यह वाला फार्मूला जो इनके लिए यहां पर लगाया था वो इसमें लगाएं पहले पहले थे लिखे 2 गुणा 3 क्योंकि ये 2 गुणा A है माइनस 3 गुणा B B का काम कौन कर रहा भया 5 कर रहा है ठीक है ना और प्लस के जैसे हमने A B की गुणा की यहाँ पर ऐसे हम 3 पंजे 15 करतेंगे ठीक ये 1 हुआ प्लस यहाँ पर भी देखें तो आप भी अपने B का तिकना करें माइनस का निशान होना चाहिए तो 3 तिया 9 और जैसे दोस्तो इनों ने क्या किया था A B की गुणा तो आप भी गुणा कीजिए प्लस के 15 तिन पंजे 15 या 5 तिया 15 दोन ब्रेकिट ऐसे आए इसमें भी देखो मित्र इसमें भी देखेंगा आप ये 2 तिया 6 माइनस के 3 पंजे 15 क्योंकि यहाँ दूसरी संख्या के इनों ने लिया था 3 गुणा तो हमारा यहाँ पर 5 का 3 गुणा 15 तो 15 प्लस 15 यहाँ पर भी देखें 10 माइनस के तीन यहां पर प्लस का निसान है बीच में और प्लस के 15 ठीक मित्र बहुत अच्छे से सॉल्व करते जा रहे हैं बहुत इजी से आसान तरीका है इनको करने का सब कर लेंगे एक बर समझने की जुरुत है यह प्लस के 15 से माइनस के 15 कट गया दोस्तों तो 6 प्लस यहां पर प्लस के साथ हाल कर लिया यह हमारा औसर करने का तरीका है यहां पर देखें इसने कहा A star B को कार्थ कुछ ऐसे है कि पहले A लिखना है फिर B लिखना है फिर A को भाग करना है B से ठीक है न तो 12 star 4 का मतलब बताओ देखो बंधू 12 star 4 का मतलब क्या निकलेगा भई इस तरीके से तो हम भी तो ऐसे करेंगे 12 प्लस के 4 प्लस के 4 तिया 12 याने की 3 तो भाई देखेगा 12 और 4 यहां टे डारेक्ट जोड़ो बस और क्या इसमें करना ठीक है दोस्त 12 और 4 16 और 3 19 पर आपको टिक करके अपना नंबर बना लेना है ठीक दोस्त 12 प्लस 4 प्लस 3 करके कहा 19 option में हमारे है वहां से हमने अपना मार्क्स बना लिया देखो दोस्तों लिखा है 323 के अबाजे गुननखंड है वो 3 हैं 5 हैं 2 हैं या 0 हैं ठीक है घीरो तो तब होंगी जब इसके कोई गुननखंडी नहीं होगी चलो देखते हैं पहले किया गुननखंड हो सकते इसके तो दोस्तो हम 323 के एक फैक्टर करते हैं और देखते हैं कि सबसे पहले किस से कटेगा यह यह दो से नहीं कट रहा भाई तीन से भी नहीं कट रहा चार से भी नहीं कटता पांच से भी नहीं कटता छे से भी नहीं कटता साथ से भी नहीं कटता ठीक है ना ऐसे लिखा 153 हो गया सतरे नम्मा 153 तो उन्नेस बार फिर उननेस से काटेंगे दोस्तोट एक आया, तो यानि कि कि ते मेरे भाई, 2 अभाजी गुननखσट बन गये,' तो किसरे टिक करेंगे ox'd si numas? समझ आया तो इस तरीके से यदि कोई सवाल आपके लिए आता है तो आप देखेंगे जरूरी नहीं कि दो से कट जाए तीन से कट जाए आप ट्राइ करते जाएंगे चार पांट छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरह कहीं तो किसी ना किसी नंबर से तो वह जरूर कटेग चलो दोस्तो अगला क्यूशन देखते हैं इसने कहा 0.3 के उपर एक बिंदू लगा है डोट तो दोस्तो ये बार को इंडिकेट कर रहा है ये सो कर रहा है कि इसके उपर बार है 0.6 के उपर फिर से बार है 0.7 के उपर भी ये बिंदू जो लगा है ये बार को इंडिकेट कर जीरो दसमलो आठ के उपर भी जो बिंदू लगा है बार इट मेंस इस सवाल को हल करेंगे तो कैसे होगा दोस्त तीन बटे नौ प्लस के छे बटे नौ प्लस के साथ बटे नौ प्लस के आठ बटे नौ कहने का मतलब दोस्त उपर की संखेसी जुड़ जाएंगी और नीचे आ कहीं एसा तो कहीं है नहीं चलिए और तीन से काट लें तीन अठ्टे चौबिस तीन तिया नौ यानि कि आठ बटे तीन इस रूप में मिल जाएगा दोस्तो अब भिन के रूप में सही के रूप में खोल के लिख लो इसको तो तीन दूनी 6 दो बर पहड़ा जा रहा दो बर पूरा पूरा कुठा तीन दूनी छह कितना एकस्ट्रा है दो कर दोखी है और बटे में यह देन लिख दिया दोस्तो जहां भी ऐसा दीका वह हमारा आंसर हो गया चलो दोस्तो इसको देखो यहां से देखे का दोस्तो एन प्लस दो बटे तीन एन प्लस एक बटा दो एन प्लस एक बटा साथ एन बराबर सतानवे है तो एन का मान क्याति करो इसको हल करो और एन का मान क्याति करो तो दोस्तो ठीक है क्या शौट ट्रिक लगाएं बस एन को मले सबसे पहले n ने तो यहां सट एक बचेएगा यहां से दो बटे गया 3 यहांसे एक बटदो और वह से कौण एक बट गड़ा साथ और बराबर में कौन गई 97 जो सामने रखा हुआ है तो हम क्या देख रहे हैं, दो, तीन और साथ, इन तीनों का लेस है, कितना बैठेगा दोस्त, आँ चौदत या बैयालिस, ठीक, आपने इनका एलसी एम, तीन, दो, साथ का, एलसी एम, बैयालिस ले लिया, अब आप बैयालिस को इस एक से भाग करें, क्योंकि इसके नीचे एक है, बिनों का जोड़ना, घटाना हम कर रहे हैं, तो अम बैयालिस को इस हर से भाग करेंगे, एक से तो बैयालिस ही आएगा, उसकी गुना ए और 21 की गुना एक से करेंगे तो 21, प्लस, ठीक है, अब आप 42 को इस 7 से भाग दें, तो 7 छंग 42, 6 आया, 6 बार भाग हुई, 6 की गुना उपर लेकी संके एक से करें तो 6, बराबर 97, ठीक है दोस्त, जोड़ेंगे, तो अब हम क्या देख रहे हैं, N गुना, आप ब्रेकिट 2, 6, 4, 8, और 1, 9, 9, और बटे क्या है दोस्त, 42 है और बराबर 97, 97 से 97 करता है, N बराबर दोस्त, 42 की आड़ी गुना एक से हुई, क्योंकि 97 और 42 की गुना एक से हुई, तो N बराबर 42 इस तरीके से हमारा आंसर आ गया दोस्त, और 42 पे टिक करके हम अपना नमाक्स तो I hope यह आपको समझ में आया, यहाँ पर देखो मित्र, यह कहते हैं A2, गुना में नहीं या पावर में नहीं है यह, ठीक है न, यह सामने लिखी संखिया है, तो A2 गुना 7A, ठीक है, मित्र A का मान हमें ऐसा रखना है कोई, कि गुननफल यह बैठ जाए, ठीक है दोस्त, चलिए मैं black pen कर लेता हूँ, तो भई, अब हमने देखा 3, ठीक है, अगर मैं 3 रखके देखूंगा यहाँ तो 3, 2, यहाँ पर 3, 3, 2, 6, और 3, 3, 9, नहीं बन रहा दोस्त, ठीक है न, फिर क्योंकि 9 बना, और 7, 2, 14, 14, 14 और 9, नहीं नहीं आएगा, ठीक है, तो दोस्त हम क्य पक्तरी हो गए दोस्तों, चलिए देखते हैं, ठीक है न, यह अंसर आएगा के नहीं आएगा, तो 8 दूनी 16 का 6 हासिल 1, 8, 84 और 1, 65, ठीक मित्र, यह लिखेंगे बहुत इंत्विनान से मैं समझा रहा हूँ, तो 7 दूनी 14 का 4 हासिल 1, और 7, 85, 7, 85, और 1, 75, ठीक मित्र, जो यह था, वो ही मिला के न, क्या रखने से, 8 रखने से, एक ही जगा क्या रखने से, 8 रखने से, दोस्तों, यह हमारा आंसर हो गया इस तरीके से, आगे बढ़ेंगे, इसने कहा, यह ठीक है, 544, 527, अपन में यह है, ठीक मित्र, और हमें इसकी मदद से बराबर में X है, 80 कामान, यानि कि कहीं दसमलो नहीं चाहिए हमें, तो दोस्त हमने क्या देखा, यहां कितने अंक बाद है दसमलो, यहां 3 अंक बाद है उपर, नीचे कितने अंक बाद है, 4 अंक बाद है, और दसमलो तब कटती हैं, जब उपर नीचे दसमलो बराबर इस्थानों पर हैं, य 5,447,000, ठीक है ना जीरो बाद में लेगे हैं, 527 बटे, 82, बराबर X तो थाई, और X यह 0, यह 0 कहां है कि इसके बटे में आ जाएगी, यानि कि इसके बटे में एक तो थाई, यह 0 बटे में आ जाएगी, तो यानि कि जिसका मान हमसे पूछना चाह रहा था, उसका मान क्या आ चलो दोस्ते बहुत अचा सवाल देखते हैं, कुछ दोस्तों ने पिकनिक पर जाकर 108 रुपए खर्च करने की योजना बनाएं कि पिकनिक पर जाएंगे, हम सब के सब लोग और 108 रुपए का कुछ कंबाइन चीज खरीदेंगे, 108 रुपए खर्च करेंगे, उनमें से 3 पिकनि अपने से 3 रुपए जाद खर्च करेगा दोस्तों तो इन्होंने कहा तब उस पिकनिक में शामिल दोस्तों की संख्या कितने थी यानि कि अभी कितने गए हैं तो मित्रों बिल्कुत साधरना भासा में सबजने की कुशिस करो ठीक है कि भई 108 रुपए खर्च करने थे कुछ द प्रतियक लड़के को 3 रुपए जाद खर्च करने पड़े यानि कि जितने का ओरिशनल प्लान था अब उनको यहां जो देने से जो बैठ रहे थे यहां जो कुछ भी अब 3 रुपए और जाद देने पड़े रोस्तों यह इसका तरीका है कि क्योंकि लड़के 3 कम हो गए इ दोस्तों तो पूरुम में वो संख्या कितनी थी अब हम बस X का मान सब जेंगे रखके देखेंगे दोनों साइड बराबर बैठ जाने चाहिए चलो दोस्त 15 रखके देखेंगे तो 15 से तो यह 108 कटता ही नहीं तो यह पहला विकल्प तो यूंहीं कट गया दोस्तों चलिए 12 रखेंगे तो 108 बटे 12 प्लस के 3 बराबर 108 बटे 12 यह 12 माना ना दूसरे विकल्प X का मान 12 तो 12 में से 3 गया 9 ठीके दोस्तों 9 से काटो 12 नम्मा 108 बारा बार कटा यह 12 नम्मा 108 नो और 3 बारा इधर भी बारा और भीया उधर भी बारा दोनों पक्स बराबर बैठ गए के नही जैसी मैंने X का मान 12 रखा यहां पर भी और यहां पर भी यह दोनों पक्स जो मैंने सर्थ बनाई थी अभी अभी कंडिशन बनाई थी वो सैटिछफाई होगी इधर भी बारा इधर भी बारा इट मेंस पिकनिक पर जाने का जो प्लान था वो 12 लड़कों का था ठीक है ना दोस्तो यह तो माना के माना 12 लड़के जाने थे लेकिन गये 12 में से 3 कम तो ओसत इधर की सैट तीन बढ़ गया ठीक है ना तो दोस्तो ओरिजिनल संक्या की कतनी थी वो 12 लड़के 12 जो पिकनिक पर जाने थे ठीक है ना लेकिन अभी कितने गए 9 गए यानि कि अगर पूछत तो हमने इस बारे में से तीन कम कर लिया, I hope आपकी समझ में आया, आगे देखो, 1000 से कम ऐसी कितनी संख्याएं हैं, जो 10 और 13 दोनों की गुणज है, यानि कि दोस्तों, 1000 से कम ऐसी कितनी संख्याँ, जो 10 से भी कटे और 13 से भी कटे, अरे भाई 10 और 13 से कटने का मतलब वो 130 से कटे 13 धाई 130, वो 130 से कटे, वो 260 से कटे, वो 1349 यानि की 390 से कटे वो 1354 यानि की 520 से कटे, यानि की 130 के गुणजों से कटती चली जाए तो दोस्तो एक हजार को बस आप 13 धाई 130 से भा कर लें, कितने बार पूरा-पूरा कट सकता है, 13,7,9, ठीक है न, कितने बार पूरा-पूरा कट सकता है, 7, तो दोस्तो 7 हमारा आंसर है, ऐसी कितने संख्याई मिलेंगी, 7 मिलेंगी, जो 1000 से कम होंगी, I hope आपको समझ में आया, यहां देखो दोस्त ये भी बहुत अच्छा क्यूशन है इसको भी समझना जरूरी है हमारे लिए क्या है कि भाई एक से पचास तक की संख्याएं लिखने में कुल कितने अंकों की आवशकता हमें पड़ेगी हमें कितने डिजिट कितने अंक चाहिए होंगे तो मेरे भाई मेरे दोस्तों अब एक से लेके जिब तुम नौ तक लिखोगे एक से लेके नौ तक तो तुम्हें एक का कंक की जरुद पड़ेगी आने कि बराबर तुम्हें जरुद पड़ेगी नौ को की और अब तुम 10 से लेकर भी या 50 तक लिखोगे, क्योंकि 50 तक ही 14, तो तुम्हारे पास कितने अंख हो गए, है न, n बराबर, n का फार्मूला क्या है, l-a upon d plus 1, यानि कि सिदा सिदा समझो, 50 में 10 घटाव, 50 में से 10 घटाव, 40, 1 जोड़ दो, यानि कि 41, यानि कि अगर मैं 10 से लेके 50 तक गिनू, तो कितने हैं, ठीक है न, कितने 41 हैं, और 41 अंख हैं, और प्रती एक अंख में कितने कितने हमें अंख बनाने पड़ रहे हैं, ठीक है न, तो कितने संख्या हैं, 41 संख्या हैं, और हर संख्या में 2-2 अंख, देखें, 10 में भी, 1 और 0, 11 में भी 1, 12 में भी एक और दो, यानि कि दो-दो, दो-दोंक आ रहे हैं, तो दोस्तो 41 का गुना 2 से कर लो, यानि कि 82 अंकों की जरूद तो यहां पड़ेगी, 9 की उपर पड़ेगी, दोस्तो तो कितने होगी हमारे 91 पे हमने टिक कर दिया, हमें 91 अंक लिखने पड़ेंगे पैन से, ठीक है दोस् यहां 91 हो गए, आके देखो दोस्त, यदि किसी संख्या में 21 जोड़ा जाए, तो वह अपनी तीगुनी संख्या से साथ कम हो जाती है, तो दोस्तों, ठीक है न, अब ऐसे कहां X मानेंगे भाई, हम तो option से करना जानती हैं, मैं पहले सी आप से कहता रहूं कि हम X पर जादा निर्भर हैं, दोस्तों हम options के सारे से जादा से जादा questions करेंगे, ताकि हमारा time और energy दोनों बचे, तो दोस्तों, किसी संख्या में 21 जोड़ा जाए, पहला यह option ठाओ भई, 14 में 21 जोड़ा कितना बना भई, 35, 35 बना, तो यह कहते हैं, यदि किसी संख्या में 21 जोड़ा जा साथ कम है, हाँ कम है, तो भईया पहला यह option हमारी satisfy कर गया condition, ठेक है न, बलो समझ पाए होंगे, आप दूबार दोस्तों फिर से समझाता हूं, 21 में हमने पहला विकल्ब जोड़ा के देखा, 35 बना, क्या इसी जो संख्या जोड़ी, क्या उसी की तिकने से साथ कम नहीं, और कुछ ही सेकेड में कर पाए, चलिए अगला equation लिखता हूं, चलो दोस्तों, इस सवाल को भी देखो, इसने कहा 5E9, 2F8, 3G7 का जियोग जो ही यह दिया हुआ है, तो F का कोई एक अधिकतम मान बताओ, कोई एक अधिकतम, अधिकतम भी जोड़ लीजिएगा, कोई एक maximum मान बुझ रहें, कि A का, F का maximum मान कब हो सकता है, ठीक है न, चलिए, तो F का maximum मान कब हो गाए, यह दि किसी एक का, चुकि यह और भी दे रखें, तो किसी एक संख्या का कभी भी ऐसा पूछें कि अधिकतम मान क्या हो सकता है, तो अधिकतम का मतलब, इसका मतलब, अगर F का अधिकतम पूछना है तो E और G का नियूंतम रखना पड़ेगा हमेसा नियूंतम रखना पड़ेगा अगर उसका अधिकतम पूछा है तो ने तो ऐसे फांड नहीं कर पाएंगे हम तो दोस्तों यदि हम यहीं लाना है यूग करके तो हम क्या लिख दें भाई 509 यहाँ पर भी लिख दें 307 और यहाँ पर लिख दें दोस्तो दो F की जंग क्या लिखें और 8 कि मेरे भाई यहाँ पर यह यह और 4 बन जाए चलो देखो ठीक है तो अधिकतम पूछा है तो अधिकतम की सुरुवात कर दें सबसे पहले 9 रख ले इन में से विकल्पों में भी यह हैं सबसे पहले 9 उठाए अधिकतम उठाए तो देखो दोस्तो क्या होता है ठीक है न अगर हम 9, 7, 8 को जोड़ेंगे तो 24, 24 का 4 हासिल लगे 2 ठीक है फिर 9 में जोड़ा तो 9 और 2, 11 का 1 हासिल लगा 1 और दोस्तों 5, 3, 8, 2, 10 और 1 हासिल का 11 बोलो सारे कंडिशन सैटिछफाई बैठ गई के नहीं जो चाहरेते हुई होगा के नहीं तो इस्ट मेंस हमने F की जगे क्या रख दिया दोस्तों F की जगे क्या रख दिया दो F 8 की ज परपज मैंने इस में से जो और भी कुछ बचे हुवी क्यूसन से थे वो सब छाट कर आपको कराने का कि भही इस टाइप के क्यूसन से भी आ सकते हैं नहीं तो मैंने जो इन 8 वीडियो से आज 9 वी वीडियो थी इन 9 क्लासों में यह कोसिस की है कि संक्या पद्यती को आपको मेकजिमम सवालों पर आपके पकड़ बन जाएगी यदि आप सब वीडियो को देख लोगे दोस्तों तो बस मेरा यही अनुरोध है कि आप सबी वीडियो को देखें और मेरे सबी वीडियो को प्लीज इनको लाइक करें इस वीडियो को भी आप लाइक करें और चैनल पर न